हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल लाले दी मस्ती आज हम बात करेंगे भरतपुर के किले के बारे में जो लोहागर्ड दुर्ग या आयन फोर्ट के नाम से भी जाना जाता है यह किला राजिस्तान राज्य के भरतपुर जिले में स्थित है इसका निर्मान सन अठारा सो के आसपास जात राजा सूरजवल ने करवाया उस समय तोपो का बहुत प्रचलन था तो वे ऐसे किले का निर्मान करवाना चाहते थे जिस पे तोपो का असर बिलकुल भी नहो इसके लिए उन्होंने किले के चारो तरफ रेत की मूटी दिवार वे एक गहरी खाई खुदवाई जो हमेशा पाने से भरी रहते थी जिसको पार करना दुश्मन के लिए लोहे के चने चबाने के समान था क्या मुगल और क्या अंग्रेज किसी के लिए भी इस किले को भेट पाना नामुंकिन था अंग्रेज उन्हें तेरा बार इस किले पर आकर्मन किया लेकिन फिर भी उन्हें हर बार मोकी घानी बढ़ती उनकी तौप की गोले रेत में जाके ठंडे बढ़ जाते यही कारण है कि इसे भारत का एक मात्र अजय दुर्ग होने का गौरव हासिल है भरतपुर को अजय बने रखने में वीर राजाओं के साथ जो सेना पती मिलकर लड़े थे वे करण सिंग माड़ापुरिया थे जिनकी वीरता के चर्चे भरतपुर से लेके दिल्ली तक थे एक बार नरेश जश्वन्त राज अंग्रेजों से लड़ते लड़ते भारी मुश्किल में फस गई तब उन्होंने सहायता के लिए जाट राजा रंजीत सिंग से गोहार लगई और जाट राजा रंजीत सिंग ने लौड लेग तथा अंग्रेजी सेनाओं का डट कर सामना किया लोहागड दुर्ग के सामने अंग्रेजों की तो बिल्कुल नाकामियाब रही और उन्हें तेरा बार मोकी खानी पड़ी इस किले के दरवाजे का अपना अलग इतिहास है अस्त धातों की जो दरवाजे अलाउदिन खिलजी चितोडगड के किले से छेन कर दिल्ली ले गया था उन्हें भरतपुर नरेश, जवाहर सिंग दिल्ली से उखाड कर भरतपुर लाए और भरतपुर के केले में लगवाया भरतपुर के वी राजाओं की वीर्ता के बारे में एक कवी ने अपनी कवीता में लिखा है कि हुई मिसाल मशूर विश्व में आठ फिरंगी नौ गोरे लड़े किले की दीवारों पर खड़े जाट के दो छोरे वीर्ता के अलावा भरतपुर राज्य एक परेटन स्थल भी है पक्षी प्रेमियों के लिए केवला दिव राष्टे उधन किसी स्वर्ग से कमनी है जो अंतराष्टे परेटों को का मुख्य स्थल है इसके लावा यहाँ पर राम जी का मंदिर, लक्षमन जी का मंदिर, गंगा जी का मंदिर वह बिहारी जी के मंदिर भी प्रसिद्ध है तो दोस्तों कुछ ऐसा है अपना भरतपुर अगर वीडियो आपको पसंद आए तो कमेंट और लाइक करना ना भूले और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें थैंक यू